दोस्तों, हमारे YouTube channel Raj vanaspati में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज फिर से एक नई वीडियो के साथ आपके समक्ष हाजिर हैं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे गुड़हल के बारे में। दोस्तों, गुड़हल के फूल को आपने देखा जरूर होगा। गुड़हल के फूल को अड़हल का फूल भी कहते हैं। अधिकांशतः गुड़हल के फूल का इस्तेमाल पूजा पाठ आदि कामों में किया जाता है। लेकिन क्या आप यह जानते हैं कि गुड़हल के फूल का सेवन भी किया जाता है और रोगों के इलाज में भी गुड़हल के फूल के बहुत ही अनेक फायदे देखने को मिलते हैं। दोस्तों, आयुर्वेद में गुड़हल के फूल को एक बहुत ही उत्तम औषधि बताया गया है। दोस्तों, इतना ही नहीं, कई गंभीर बीमारियों के उपचार के लिए भी गुड़हल का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, तो आइए जानते हैं गुड़हल फूल के बारे में, गुड़हल पौधे के बारे में आपको अवगत कराएंगे। दोस्तों, तो बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, गुड़हल के फूल घंटाकार होते हैं। इसे बाग बगीचे, घर और मंदिरों में लगाया जाता है। गुड़हल का फूल एक हरा, दोहरा, तिहरा या लाल सफ़ेद या लाल बैंगनी, पीला नारंगी इत्यादि कई रंगों का होता है। इसकी केसर बाहर निकली हुई होती है। सफ़ेद और सफ़ेद लाल रंग वाला गुड़हल फूल की विशेष गुणकारी होता है। दोस्तों, इसका हिंदी नाम अड़हल, गुड़हल और जवा कुसुम कहते हैं और इंग्लिश में इसे रोज मेलो कहा जाता है। दोस्तों, आइए जानते हैं गुड़हल के क्या-क्या फायदे हैं। तो गुड़हल के औषधीय प्रयोग और इसके इस्तेमाल की मात्रा और क्या-क्या विधियां हैं, इसको अवगत कराएंगे। दोस्तों, बालों को बढ़ाने में गुड़हल बहुत ही फायदेमंद है। गुड़हल के पत्तों को पीसकर इसकी लुगदी बना लें, इसे बालों में लगाएं। दो घंटे बाद बालों को धोकर साफ कर लें। इस प्रयोग को नियमित रूप से करने से बालों को पोषण मिलता है और सिर भी ठंडा रहता है। दोस्तों, रूसी और डेंड्रफ की समस्या है तो गुड़हल काफ़ी फायदेमंद है। आप रूसी की समस्या से छुटकारा पाने के लिए भी गुड़हल के फायदे ले सकते हैं। गुड़हल के फूल के रस में बराबर मात्रा में तिल का तेल मिला लें, इसे उबालें और तेल आधा रह जाने पर इसे छान लें और इसे शीशी में भर लें। इस तेल को लगाने से रूसी और डेंड्रफ खत्म होता है। दोस्तों, गंजेपन की समस्या है तो इसके लिए दोस्तों गाय के मूत्र में गुड़हल के फूल को पीसकर सिर में लगाने से बाल बढ़ते हैं और गंजापन दूर होता है। दोस्तों, नींद ना आने की परेशानी है तो गुड़हल काफ़ी मददगार होता है। दोस्तों, गुड़हल के सौ फूल लें, हरे डंठल को तोड़कर पंखुड़ियों को नींबू के रस में भिगो लें। इसे कांच के बर्तन में रात किसी खुले स्थान पर रख दें।
सुबह इसे मसल कर छान लें। इसमें 650 ग्राम मिश्री, चीनी तथा एक बोतल उत्तम गुलाब जल मिला लें। इसे दो बोतलों में बंद कर धूप में दो दिन तक रखें। इस दौरान बोतल को हिलाते रहें। मिश्री अच्छी तरह घुल जाने पर शरबत बन जाता है। इसे 15 दिन 40 मिलीलीटर की मात्रा में पीते रहने से नींद न आने की परेशानी ठीक होती है। दोस्तों, ल्यूकोरिया की शिकायत है, सफ़ेद पानी की शिकायत है, वाइट डिस्चार्ज आ रहा है, तो इसके लिए दोस्तों गुड़हल के पंचांग को रात भर पानी में भिगोकर रख दें। सुबह मसल कर अच्छे से कूट पीस कर छान लें। इसमें मिश्री मिलाकर पीने से ल्यूकोरिया में लाभ होता है। दोस्तों, याददाश्त और शक्ति बढ़ाने के लिए गुड़हल के फूलों और पत्तों को बराबर मात्रा में लेकर सुखाएँ। इसे पीसकर पाउडर बना लें और शीशी में भर लें। एक चम्मच की मात्रा में सुबह शाम पिएँ। इससे आपको एक कप मीठे दूध के साथ पीना है। इससे याददाश्त और स्मरण शक्ति बढ़ती है। दोस्तों, खून की कमी है, महिलाओं को एनीमिया की शिकायत है, इसके लिए गुड़हल के लाभ ले सकते हैं। तो एक चम्मच गुड़हल के फूल के चूर्ण को एक कप दूध के साथ सुबह शाम नियमित रूप से सेवन करने से इससे कुछ ही माह में खून की कमी दूर होती है और शक्ति मिलती है। दोस्तों, गर्भधारण रोकने के लिए गुड़हल बहुत ही लाभदायक है। गुड़हल के फूलों के कांजी में पीस लें, इसमें 50 ग्राम तक पुराना गुड़ मिला लें। मासिक धर्म के तीन दिन तक खाने से स्त्री गर्भधारण नहीं करती। दोस्तों, यह सेक्सुअल स्टेमिना बढ़ाने में भी गुड़हल काफ़ी फायदेमंद होता है। दोस्तों, गुड़हल के फूल को छाया में सुखा लें, इसके पत्तों के चूर्ण में बराबर मात्रा में खांड मिला लें। इसे 40 दिन तक 6 ग्राम की मात्रा में सेवन करने से आपका पुरुषत्व और सेक्सुअल स्टेमिना को बढ़ाता है और नपुंसकता को दूर करता है। दोस्तों, यह एक कारगर औषधि है। दोस्तों, सिरदर्द की समस्या है तो इसके लिए दोस्तों गुड़हल के पत्तों तथा फूलों को पानी में पीसकर सूजन और दर्द वाले स्थान पर लगाने से सूजन और दर्द ठीक होता है। दोस्तों, खांसी और जुकाम में गुड़हल के सेवन बहुत ही फायदा मिलता है। दोस्तों, गुड़हल की जड़ का काढ़ा बनाएँ और इसे 10 से 30 मिलीलीटर की मात्रा में शहद मिलाकर पीने से खांसी में लाभ होता है। दोस्तों, दस्त को रोकने के लिए गुड़हल का उपयोग बहुत ही लाभदायक है। दस्त को रोकने के लिए 5 से 10 मिलीलीटर गुड़हल के पत्ते का रस का सेवन करें, इससे दस्त ठीक हो जाते हैं। दोस्तों, बवासीर की शिकायत है, पाइल्स की शिकायत है, खूनी या वादी है, इसके लिए यह गुड़हल बहुत ही कारगर है।
गुड़हल की कलियों को घी में तलें, इसमें मिश्री और नागेश्वर मिलाएं। इसका सुबह शाम सेवन करने से पेचिश और बवासीर में लाभ होता है। सफ़ेद दाग की समस्या है, इसके औषधीय गुण ले सकते हैं। दोस्तों, गुड़हल की जड़ के चूर्ण में बराबर मात्रा में कमल के फूल की जड़ का चूर्ण मिलाएं। इसमें सफ़ेद कोमल सेमल की छाल का चूर्ण मिलाएं। इसे दो से तीन ग्राम की मात्रा में जल के साथ सेवन करने से सफ़ेद दाग ठीक हो जाते हैं। दोस्तों, गुड़हल के उपयोगी भाग फूल और कलियां और पत्ते जड़ ले सकते हैं। दोस्तों, अगर इसकी मात्रा की बात करें तो गुड़हल का रस पाँच से दस मिलीलीटर और गुड़हल का पेस्ट पाँच से दस ग्राम और गुड़हल का काढ़ा दस से बीस मिलीलीटर तक की मात्रा में ही करना चाहिए। दोस्तों, अधिक लाभ लेने के लिए किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक के परामर्श के हिसाब से प्रयोग करें। और दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर लाइक और सब्सक्राइब करें।